Drishti IAS के इन फोकस प्रोग्राम में एक बार फिर आपका स्वागत है। मेरा नाम है मनीष। भारतीय अर्थव्यवस्था में मुद्रा के प्रवाह को, उसकी उपलब्धता को और उसकी मांग को monetary policy committee की मौद्रिक नीति के माध्यम से संयोजित किया जाता है। हाल ही में monetary policy committee यानी मौद्रिक नीति समिति की 6 से 8 दिसंबर को बैठक होने वाली है और अर्थशास्त्रियों का मानना है कि इस बार की बैठक में प्रमुख नीतिगत दर REPO RATE में किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं किया जाएगा। क्या है इसके मायने और हमारे ias के एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से ये किस प्रकार से महत्वपूर्ण है, इसके संपूर्ण परिप्रेक्ष्य को आज इन फोकस के प्रोग्राम में हम जानने का प्रयास करेंगे। हमारे टॉपिक का नाम होगा आरबीआई मौद्रिक नीति, रेपो दर में परिवर्तन न होने की संभावना क्यों है। इस टॉपिक के अंतर्गत हमारे चर्चा के विभिन्न पक्ष होंगे। सबसे पहले हम उस खबर को जानने का प्रयास करेंगे जिससे ये पूरा टॉपिक चर्चा में आ जाता है। फिर हम मौद्रिक नीति क्या होती है, उसका संचालन किस प्रकार से किया जाता है और बाजार में मुद्रा के प्रवाह को, उसकी उपलब्धता को किन साधनों के माध्यम से सुनिश्चित किया जाता है, किन साधनों के माध्यम से नियंत्रित किया जाता है। उन्हीं साधनों में से एक साधन है रेपो दर, तो इसके बारे में विशेष रूप से चर्चा करेंगे और फिर ये जानने का प्रयास करेंगे कि monetary policy committee की बैठक में रेपो दर में अपरिवर्तन के क्या कारण हो सकते हैं, उसकी संभावना क्या है। अंत में आपके लिए एक अभ्यास प्रश्न होगा और इसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना होगा। ये जो पूरा विषय है ये ias के सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र 3 मुख्य परीक्षा से जुड़ेगा और इसके अर्थव्यवस्था संबंधी खंडों से जोड़ करके आप इसे देख सकते हैं और साथ ही ये करंट अफेयर्स के टॉपिक से तो जुड़ता ही है। आपको आगे बढ़ें इससे पहले एक सूचना देनी है और सूचना ये है कि इनफोकस प्रोग्राम की टाइमिंग में एक परिवर्तन कर दिया गया है। पहले ये प्रोग्राम सुबह 10:30 बजे आता था, अब से ये प्रोग्राम सुबह 8 बजे आया करेगा और इसलिए आप इसको इसी टाइमिंग पर देखना सुनिश्चित करें। आप हमारे प्रोग्राम से जुड़ते हैं तो हमें अच्छा लगता है और आप इस प्रोग्राम में सुबह 8 बजे जरूर बने रहिए। आगे बढ़ते हैं, सबसे पहले देखते हैं कि आज के खबर कहां से ली गई है। खबर इंडियन एक्सप्रेस न्यूज़पेपर से है और खबर है RBI monetary policy, what is the monetary policy committee likely to leave repo rate unchanged? Why is the monetary policy committee likely to leave repo rate unchanged? वो कौन से कारण है कि monetary policy committee यानी मौद्रिक नीति समिति REPO RATE में किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं कर रही है। जैसा कि अभी आपको बताया कि मौद्रिक नीति समिति की बैठक 6 से 8 दिसंबर को होने वाली है और इसी में ये कहा जा रहा है कि जो REPO RATE है, REPO RATE जो वस्तुतः केंद्रीय बैंक यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को भारत के वाणिज्यिक बैंकों को अल्पावधिक ऋण प्रदान करने की एक सुविधा है, उनको एक अल्पावधिक ऋण प्रदान किया जाता है इसके माध्यम से। तो इसका जो रेट है वो 6.5% है और इसमें किसी न किसी भी परिवर्तन की संभावना को नकारा जा रहा है। तो इसके संपूर्ण कारण को समझने का प्रयास करेंगे और इसी के कारण, इस बैठक के कारण ही ये पूरा टॉपिक चर्चा में आ जाता है। सबसे पहले हम मौद्रिक नीति को सामान्य तौर से समझ लेते हैं। मौद्रिक नीति का सामान्य मतलब क्या होता है? मौद्रिक नीति का सामान्य मतलब होता है बाजार में या भारतीय अर्थव्यवस्था में, वित्तीय क्षेत्र में मुद्रा के प्रवाह, उसकी उपलब्धता को और उसकी मांग को, या आप कह सकते हैं मांग के माध्यम से उसके मूल्य को नियंत्रित कर, करने का काम मौद्रिक नीति के माध्यम से किया जाता है। इसका संचालन किसके द्वारा किया जाता है? पहले इसका संचालन आरबीआई द्वारा कर, किया जाता था, लेकिन वर्ष 2016 में आरबीआई अधिनियम 1934 में परिवर्तन कर दिया गया और इसकी धारा 45 ZB के अनुसार एक monetary policy committee यानी मौद्रिक नीति समिति बनाई गई। ये एक छह सदस्यीय समिति है। इस छह सदस्यीय समिति की जो अध्यक्षता करते हैं वो आरबीआई आरबीआई गवर्नर के द्वारा की जाती है और ये छह सदस्यीय समिति ही मौद्रिक नीति का निर्धारण करती है। इसके माध्यम से मुद्रा के प्रवाह, उपलब्धता और मूल्य को भारतीय अर्थव्यवस्था में सुनिश्चित किया जाता है। कैसे सुनिश्चित किया जाता है, इसके साधन क्या है? इसके कई प्रकार के साधन हैं। महत्वपूर्ण साधन कौन से हैं? Open market operation, CRR, SLR और REPO RATE या आप बैंक रेट। इनको समझने का प्रयास करते हैं। ये क्या है? ये साधन है बाजार में मुद्रा के प्रवाह को नियंत्रित करने के। किस प्रकार से नियंत्रित करते हैं? जैसे ओपन मार्केट ऑपरेशन, इसके माध्यम से केंद्रीय बैंक अपने अपने विवेक से खुले बाजार में आम जनता के लिए और बैंकों के लिए सरकारी प्रतिभूतियों की बिक्री या उनसे खरीदारी की एक प्रक्रिया इसमें शामिल होती है। इसी प्रकार से बैंकों को अपना एक सुरक्षित कोष भी रखना होता है और इस सुरक्षित कोष को रखने के दो साधन हैं। एक साधन है सीआरआर और दूसरा साधन है एसएलआर। सीआरआर का मतलब क्या होता है कि बैंकों की जो निवल देत देयताएं हैं, जो बैंकों की टोटल लाइबिलिटीज हैं, उन टोटल लाइबिलिटीज का एक निश्चित अंश, एक निश्चित अंश या एक निश्चित प्रतिशत उसे केंद्रीय बैंक, सेंट्रल बैंक जैसे आरबीआई के पास जमा करना होता है। ये निश्चित अंश, इसी को कहते हैं सीआरआर यानी कैश रिजर्व रेशो, नकद आरक्षित अनुपात। इसी प्रकार से एसएलआर यानी स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशो, वैधानिक तरलता अनुपात। वैधानिक तरलता अनुपात का मतलब क्या होता है कि बैंकों का जो टोटल जमा है उस टोटल जमा का एक निश्चित अनुपात उसे अपने पास तरल नकदी के रूप में रखना पड़ता है ताकि वो अपनी आकस्मिक जरूरतों को पूरा कर सके, अत्यधिक मांग की अवस्थिति में वो उधार देने में या लोन देने में सक्षम हो। तरल नकदी के रूप में रखना पड़ता है, मतलब सोने के रूप में रखना पड़ता है और प्रतिभूतियों के रूप में रखना पड़ता है। इसी प्रकार से REPO RATE के माध्यम से बैंक अल्पावधिक ऋण प्रदान करते हैं वाणिज्यिक बैंकों को, ताकि वो अपनी अल्पावधिक जरूरतों को पूरा कर सकें। और इसके लिए जरूरी होता है कि बैंक एक सिक्योरिटी के रूप में सिक्योरिटी की सिक्योरिटी निर्धारित की जाती है प्रतिभूतियों के माध्यम से, ताकि जो ऋणों की है, ऋणों की सुरक्षा को सुनिश्चित भी किया जा सके। जब ये सिक्योरिटी का, प्रतिभूतियों का जो एक जमानत है, प्रतिभूतियों की जमानत जो कि REPO RATE में रखी जाती है, जब प्रतिभूतियों की जमानत का तत्व ऋणों की सुरक्षा के रूप में शामिल ना हो और बैंकों को उनकी इंस्टेंट जरूरतों को पूरा करने के लिए अल्पावधिक ऋण प्रदान किया जाए, तो उसमें जिसमें सिक्योरिटी का तत्व शामिल नहीं है तो उसको बैंक रेट के नाम से जाना जाता है। इसके माध्यम से बैंकों की लोन प्रदान करने की क्षमता, ऋण प्रदान करने की क्षमता, साख प्रदान करने की क्षमता को नियंत्रित किया जाता है और बाजार में, भारतीय अर्थव्यवस्था में मुद्रा के प्रवाह को सुनिश्चित किया जाता है। इसके माध्यम से क्या किया जाता है कि जैसे ओपन मार्केट ऑपरेशन है, सीआरआर है, एसएलआर है या बैंक रेट है या REPO RATE है। इसके माध्यम से क्या किया जाता है कि या तो मुद्रा के प्रवाह को बढ़ाया जाता है, मुद्रा के प्रवाह को बढ़ाएंगे तो बैंकों की ज्यादा क्षमता होगी अलग-अलग निवेशकों को ऋण मुहैया कराने की। इससे क्या होगा, निवेश बढ़ेगा, निवेश बढ़ने से उत्पादकता बढ़ती है अर्थव्यवस्था में और उत्पादकता बढ़ने से आर्थिक समृद्धि यानी इकोनॉमिक ग्रोथ का ये कारक बनता है। और अगर आरबीआई को, monetary policy committee को लगता है कि अर्थव्यवस्था में मुद्रास्फीति का, महंगाई का स्तर ऊंचा हो गया है, तो वो उपलब्धता को कम करने का प्रयास करता है। इससे ये मार्केट में इनके माध्यम से मुद्रा की उपलब्धता को घटा देता है, जिससे इसकी मांग कम हो जाती है और इन्फ्लेशन यानी मुद्रास्फीति पर कंट्रोल इससे मिलता है और ये भारत में आर्थिक स्थिरता का एक महत्वपूर्ण कारक बनता है। भारत में उन्नीस सौ इक्यानवे के सुधारों के पहले भारत में आरबीआई का मुख्य जो दृष्टिकोण था वो आर्थिक स्थिरता का ही दृष्टिकोण रहा था, लेकिन उसके बाद उदारीकरण की नीति के माध्यम से नीति में थोड़ा परिवर्तन आया और कई बार इसको इस्तेमाल भी किया गया आर्थिक कारक के रूप में। इसी को ध्यान में रखते हुए एक महत्वपूर्ण परिवर्तन ये किया गया कि भारत में जो मुद्रास्फीति का स्तर है, सामान्य स्तर है, उसे चार प्रतिशत प्लस माइनस टू यानी दो प्रतिशत से छह प्रतिशत के आसपास बनाए रखना पड़ेगा और बनाए रखा जाएगा। आरबीआई की जिम्मेदारी होगी और जो उसका निर्धारित लक्ष्य होगा वो चार प्रतिशत के होगा, के बराबर होगा, लेकिन इसमें प्लस माइनस टू का मार्जिन वो लेकर के चल सकते हैं, ताकि कई बार आर्थिक विकास की जो इंस्टेंट जरूरतें होती हैं, जो निवेश के लिए आवश्यक होती हैं, निवेश के लिए आवश्यक कदम होते हैं, वो भी आरबीआई उठा सके। तो ये पूरा मौद्रिक नीति के माध्यम से अर्थव्यवस्था में आप आर्थिक उत्पादकता को भी बढ़ा सकते हैं और इन्फ्लेशन को भी कंट्रोल कर सकते हैं, और उसी का एक साधन है रेपो दर। अब हम ये देखने का प्रयास करते हैं कि वस्तुतः रेपो दर अपरिवर्तित रहने के क्या कारण है। वस्तुतः इसका महत्वपूर्ण कारण ये है कि आरबीआई अपने उदार रुख से वापसी का दृष्टिकोण रखना चाहता है। उदार रुख का मतलब क्या होता है? जब बाजार में मुद्रा की उपलब्धता को बढ़ाया जाता है और बढ़ा करके निवेश बढ़ता है, निवेश से उत्पादकता बढ़ती है और यह आर्थिक समृद्धि का एक महत्वपूर्ण कारक बनता है। इसको आरबीआई का उदार दृष्टिकोण माना जाता है। लेकिन अगर इन्फ्लेशन की स्थितियां बढ़ रही हैं तो आरबीआई उदार रुख से वापसी यानी विड्रोवल ऑफ अकोमोडेटिव स्टांस भी अपना सकता है और इसके माध्यम से वो बाजार में उपलब्धता को, मुद्रा की मांग को कम कर देता है और आर्थिक स्थिरता को बढ़ावा देता है इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के माध्यम से। आरबीआई का ये मानना है कि हाल फिलहाल में खाद्य मुद्रास्फीति में लगातार बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, जिससे भारत में जो इन्फ्लेशन रेट है वो अभी भी चार प्रतिशत की निर्धारित दर से ऊपर बना हुआ है। जैसे अक्टूबर 2023 में जो भारत में इन्फ्लेशन रेट है वो चार दशमलव आठ सात फीसदी था। इसी प्रकार से ये सितंबर 2023 में पाँच दशमलव जीरो दो प्रतिशत था, यानी इसमें बहुत तेजी से गिरावट नहीं हो रही है। और वर्तमान में जिस प्रकार से हाल ही में टमाटर और प्याज की कीमतें बढ़ रही हैं, जो भारतीय समाज में एक मुख्य खाद्य के मुख्य अंग हैं, इसकी वजह से इन्फ्लेशन रेट में बढ़ने की संभावना है। इसलिए आरबीआई इसी स्टांस को उदार रुख से वापसी, विड्रोवल ऑफ अकोमोडेटिव स्टांस को बरकरार रखना चाहता है। साथ ही एक और महत्वपूर्ण कारण यह है कि भारत की जो दूसरी तिमाही है वित्तीय वर्ष 2023-24 की, जुलाई सितंबर 2023 में जो आर्थिक विकास की दर है वो सात दशमलव छह प्रतिशत रही है, जो आरबीआई के वित्तीय वर्ष 2023-24 के आर्थिक वृद्धि की अनुमानित दर 6.5 प्रतिशत से ज्यादा है। तो इसलिए आरबीआई जरूरी नहीं मानता कि अभी आर्थिक विकास को बढ़ावा देने के अंतर्गत मुद्रा की उपलब्धता को बाजार में बढ़ाया जाए, इसलिए भी वो बैंक दर को अपरिवर्तित ही रखना चाहता है। आरबीआई गवर्नर का ये भी मानना है कि कुछ अंतर्राष्ट्रीय स्तर की घटनाएं हैं और साथ ही भारत में मौसम की स्थितियों को देखते हुए, यानी अंतर्राष्ट्रीय स्थिति की घटनाएं कौन-कौन सी है, जैसे रूस यूक्रेन युद्ध है और साथ ही जो हमास और इजराइल का युद्ध चल रहा है, इसराइल का जो युद्ध है, इसको देखते हुए एनर्जी मार्केट, जो ऊर्जा की कीमतें हैं और जो खाद्य की कीमतें हैं वो हमेशा वोलेटाइल रहेंगी और साथ ही भारत में मौसम, मौसम की स्थितियों की अनिश्चितता के कारण भी खाद्य मुद्रास्फीति बढ़ सकती है। इसलिए REPO RATE में अपरिवर्तन ही महत्वपूर्ण है। ये ऐसा लगातार पांचवी बार हो रहा है कि REPO RATE में किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं हो रहा है। इससे पहले REPO RATE में परिवर्तन फरवरी 2023 में हुआ था, जब REPO RATE को 6.2% से बढ़ाकर 6.5% कर दिया गया था। क्या आरबीआई अपने नीतिगत रुख में परिवर्तन करेगा? परिवर्तन नहीं करेगा। इसका एक बहुत महत्वपूर्ण कारण यह है कि मई 2022 से फरवरी 2023 के बीच आरबीआई ने बैंक दर में, जिसको REPO RATE कहते हैं, REPO RATE में 250 बेसिस पॉइंट, 250 आधार अंकों की बढ़ोतरी की है। एक आधार अंक, एक आधार अंक जो है वो एक प्रतिशत के सौवें हिस्से के बराबर होता है, यानी ढाई प्रतिशत की बढ़ोतरी हो गई। इस ढाई प्रतिशत बढ़ोतरी को जो इसका ट्रांसमिशन अलग-अलग वाणिज्यिक बैंकों द्वारा किया जाना था, उनका जो भारित औसत रहा है ब्याज दरों का, वो ट्रांसमिशन का, वो केवल 50 बेसिस पॉइंट का रहा, 50 बेसिस, यानी आरबीआई द्वारा जो बैंक दरों में बढ़ोतरी की गई है, आगे वाणिज्यिक बैंकों द्वारा वो बढ़ोतरी नहीं की गई है, उसका ट्रांसमिशन नहीं हुआ है। अगर उसका ही ट्रांसमिशन नहीं हुआ है तो आरबीआई जरूरी नहीं समझता कि जो 6.5 की REPO RATE है इसमें किसी प्रकार की वर्तमान में बढ़ोतरी की जानी चाहिए। आरबीआई का ये भी रुख है। इसका महत्वपूर्ण प्रभाव क्या होगा? इसका, इस निर्णय का अगर अपरिवर्तित रहती है, इसका महत्वपूर्ण प्रभाव ये होगा कि न केवल इन्फ्लेशन को, इन्फ्लेशन के साथ साथ आर्थिक विकास पर एक संतुलनकारी दृष्टिकोण आरबीआई द्वारा संतुलनकारी दृष्टिकोण अपनाया जा रहा है। यानी आरबीआई न केवल इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना चाहता है बल्कि आर्थिक वृद्धि, समृद्धि की भी एक दर को, एक समान दर को बनाए रखना चाहता है। साथ ही अगर एक आम व्यक्ति के लिए इसके लाभ देखें तो जो किस कोई भी ईएमआई ली जाती है, जो इक्वेटेड मंथली इंस्टॉलमेंट्स हैं, तो उस पर ब्याज दरें नहीं बढ़ेंगी, जो सामान्य प्रभाव है, इस प्रकार के इसके प्रभाव होंगे। अंत में इससे संबंधित एक प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न क्या है? निम्नलिखित में से किसका प्रयोग अर्थव्यवस्था में साख नियंत्रण के साधन के रूप में किया जाता है? साख नियंत्रण के साधन के रूप में किया जाता है, यानी जो क्रेडिट कंट्रोल है किसके माध्यम से अर्थव्यवस्था में किया जाता है? नकद आरक्षित अनुपात, रेपो दर, वैधानिक तरलता अनुपात, खुले बाजार की प्रक्रियाएं। नकद आरक्षित अनुपात मतलब सीआरआर, वैधानिक तरलता अनुपात मतलब एसएलआर, REPO RATE और खुले बाजार की प्रक्रियाएं मतलब ओपन मार्केट ऑपरेशन। आपके ऑप्शंस हैं केवल एक और दो, केवल एक दो तीन, केवल दो तीन चार या एक दो तीन चार सभी। इस प्रश्न का उत्तर आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर दीजिए और साथ ही आप हमें यह भी बताइए कि monetary policy committee का गठन आरबीआई के किस अधिनियम के किस सेक्शन में संशोधन करके किया गया था। फिर से एक नए सेशन में आपसे मुलाकात होगी। धन्यवाद।